हेलो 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 दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों आपके अपने कार चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज बात हो रही है कि भारत के सबसे ज़्यादा माइलेज किंग कही जाने वाली गाड़ियाँ कौन सी है, कौन सी गाड़ियाँ सबसे ज़्यादा माइलेज आपको देती है। और आज की तारीख में तो इसका महत्व बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है क्योंकि आज के फ्यूल के प्राइसेस को देख करके थ्री इडियट्स के राजू के मम्मी का डायलॉग आता है,
पनीर तो बेटा कुछ दिनों में इतनी इतनी थैलियों में सोनार की दुकान पे बिकेगा।
वैसे ही petrol भी जो है वो अब इतनी इतनी थैलियों में सोनार की दुकानें पर बिकेगा। तो इसकी वजह से माइलेज का विचार जो है वो लोगों को करना ही करना पड़ता है। तो ऐसे ही कुछ माइलेज ओरिएंटेड गाड़ियां मैं आपके लिए लेके आया हूं जो कि सबसे ज़्यादा माइलेज आपको इंश्योर करती है। हाँ, लेकिन एक बात मैं आपको बता दूं कि इसके अंदर जो हाइब्रिड गाड़ियां हैं वो मैंने नहीं डाली हुई है, वरना BMW 7 सीरीज़ और वोल्वो XC90 जैसी जो गाड़ियां हैं वो अपने petrol हाइब्रिड वेरिएंट्स को उनतालीस से लेकर के छियालीस तक की फ्यूल इकोनॉमी जो है वो क्लेम कर रही है। लेकिन उन गाड़ियों के जो प्राइजेस हैं जो कि छियानवे लाख से आगे शुरू होते हैं, मेरे जैसे आदमी को अपने दोनों किडनी बेच देने पड़ेंगे फिर भी नहीं ले पाऊंगा। तो बहुत ज़्यादा महंगी गाड़ियाँ वो आती है। कहने का मतलब ये है कि वो बहुत ज़्यादा महंगी गाड़ियाँ आती है तो उनको मैंने इस लीग से थोड़ा सा बाहर रखा है। तो हम वो गाड़ियाँ देखेंगे जो कि प्योरली petrol गाड़ियाँ हैं और एक अच्छी फ्यूल इकोनॉमी आपको देने का वादा करती हैं। लेकिन दोस्तों आगे बढ़ने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं, अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो दोस्तों इंतजार किस बात का है, आपको चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर दीजिए अगर आपको कार से रिलेटेड ऐसे ही नए नए और इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहली जो गाड़ी हमारे पास आती है वो है डैटसन की रेडी गो। तो डैटसन की रेडी गो की जो क्लेम्ड ARAI की तरफ से फ्यूल इकोनॉमी है वो 25.17 kilometre पर लीटर की उन्होंने बताई है। हालांकि इसके अंदर दो टाइप के इंजन ऑप्शन आते हैं, 0.8 लीटर यानी कि 800 सीसी का एक इंजन आता है और 1 लीटर यानी कि 1000 सीसी का भी एक इंजन इसके अंदर मिल जाता है। जो 800 सीसी वाला इंजन है वो आपको चौपन PS की पावर और बहत्तर एनएम का टॉर्क दे देता है और जो 1 लीटर वाला इंजन है वो आपको यहाँ पर उनहत्तर PS की पावर और 91 एनएम का टॉर्क दे देता है। तो इसके साथ जो है वो ट्रांसमिशन के ऑप्शंस भी यहाँ पर या तो मैनुअल या ऑटोमेटिक ये दोनों ही आते हैं, केवल वन लीटर इंजन ऑप्शन के साथ में। लेकिन जो माइलेज उन्होंने क्लेम किया हुआ है वो 0.8 लीटर का ही है ऑब्वियसली, लेकिन अगर आप वन लीटर वाला भी इंजन लेते हैं तो इसके अंदर कुछ खास गिरावट नहीं आएगी। यहाँ पर 25 का माइलेज बताया है, हो सकता है कि वन लीटर वाले इंजन में आपको 23 का मिल जाए, 22 का मिल जाए, लेकिन बहुत इसमें गिरावट नहीं आएगी। तो फ्यूल एफिशिएंसी के मामले में काफ़ी बेहतरीन गाड़ी है। इसके बाद आती है इसकी एक close rival Datsun Redi Go जो है उसकी एक क्लोज राइवल हमारे पास आती है, वो है रेनो की क्विड। तो Renault Kwid जो है वो भी 800 सीसी और 1000 सीसी ऑप्शंस में आती है। जो 800 सीसी वाला इंजन है वो वही आपको 54 PS की पावर और 74 न्यूटन मीटर्स का टॉर्क देगी और जो वन लीटर वाला इंजन है वो 68 PS of power and 91 newton metres of torque आपको प्रोवाइड करेगी। इसका जो वन लीटर वाला वेरिएंट है, इसके टॉप वेरिएंट में आपको AMT का ऑप्शन भी मिल जाता है। हालांकि ये जो mileage उन्होंने क्लेम किया है ये मैनुअल का है। इसके बाद दोस्तों आती है जो हम कहें कि एंट्री लेवल हैचबैक में सबसे ज़्यादा बिकने वाली गाड़ी, जो हमारी अपनी, जो कि हर गली चौबारे में दिख जाती है, Alto 800। तो Alto 800 जो है उसका mileage ARAI की तरफ से क्लेम किया गया है 24.70 kmpl का। लेकिन इसका इंजन जो है वो कुछ इस तरीके से ट्यून किया गया है कि इसकी पावर ज़रा कम निकल करके आती है, 48 PS की पावर आ जाती है विथ 69 Nm of torque. तो ये फिगर्स अगर हम कंपेयर करें हमारे रेडी गो या Renault Kwid से, तो पावर के मामले में ये गाड़ी ज़रूर थोड़ा सा पीछे रह जाती है। वहीं पर रेनो और रेडी गो जो है वो पावर को कहीं भी ना खोते हुए भी फ्यूल इकोनॉमी को देने की पूरी कोशिश कर रहे हैं। तो इसकी वजह से यहाँ पर उन दोनों गाड़ियों को थोड़ा सा एज मिल जाता है कि पावर भी है और फ्यूल इकोनॉमी भी है। हालांकि इन तीनों ही गाड़ियों में जो 800 सीसी वाला इंजन है उसके अंदर थ्री सिलेंडर वाला ही इंजन आता है। जो वन लीटर वाले इंजन है उसके अंदर थोड़ा बड़ा इंजन आपको मिल जाता है। तो थ्री सिलेंडर इंजन का पर्टिकुलरली हम कह सकते हैं कि डिसएडवांटेज ये है कि वहाँ पर जब आप एक सर्टन सम रेव रेंज तक पहुँच जाते हैं उसके बाद ये इंजन काफ़ी ज़्यादा वहाँ पर स्ट्रेन्ड आपको लगता है, काफ़ी ज़्यादा नॉइजी हो जाता है। तो अगर इसके अंदर चौथा सिलेंडर भी ऐड कर दिया जाए तो स्मूथनेस में ज़्यादा जो है वो इजाफा इसमें हो सकता है। खैर, इस गाड़ी के अंदर और एक बेनिफिट आपको ये मिल जाता है कि ये गाड़ी में आपको कंपनी फिटेड सीएनजी का भी ऑप्शन है, तो आप इसके अंदर सीएनजी लगवा सकते हैं और अपनी mileage को इससे दुगनी भी कर सकते हैं। इसके बाद आती है इसकी ही बड़ी बहन जो कि है Alto K10। तो Alto K10 की जो mileage उन्होंने क्लेम की है वो है 24.07 kmpl की और इसके अंदर आपको स्लाइटली ज़्यादा पावर मिलती है क्योंकि ये वन लीटर वाला इंजन है, तो इसके अंदर आपको 69 PS की पावर और 91 न्यूटन मीटर्स का टॉर्क देखने को मिलेगा। साथ ही साथ इसके अंदर फाइव स्पीड मैनुअल और AMT के भी ऑप्शन आपको मिल जाते हैं और ये वाले में भी आप चाहें तो गैस किट जो है वो ऑप्ट कर सकते हैं उसके लिए। इसकी बात आती है दोस्तों Renault Kwid वन लीटर। तो अब आप कहेंगे कि वन लीटर के बारे में तो तुमने बता दिया था, तो वन लीटर ऑटो वाला जो वेरिएंट है Renault Kwid का, उसके अंदर कितनी फ्यूल इकोनॉमी आती है, तो उसके अंदर ARAI की तरफ से क्लेम किया गया है 24.04 kmpl। अब ये जो सारे के सारे गाड़ियों के मैं आपको फिगर्स बता रहा हूँ ये ARAI की तरफ से दिए गए फिगर्स हैं। अब एक्चुअल ड्राइविंग में जो है वो इसके अंदर 19-20 ज़रूर हो सकता है, ये ग्रेटली आपके ड्राइविंग स्टाइल के ऊपर भी निर्भर करता है, आप कितने ट्रैफिक में चला रहे हैं इसके ऊपर भी निर्भर करता है, साथ ही साथ आप ऑटोमेटिक चला रहे हैं या मैनुअल चला रहे हैं इसके ऊपर भी ये लार्जली डिपेंड करेगा। तो दोस्तों अब तक जो मैं आपको इन्फॉर्मेशन बता रहा हूँ कि आपको पसंद आ रही है, तो दोस्तों अगर इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आ रही है, आगे भी आपको देखना है तो दोस्तों फटाक से वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि देखिए लाइक करने के लिए पैसे नहीं लगते हैं, बस एक बड़ा दिल लगता है। तो दोस्तों ज़रूर लाइक कर दीजिए, जिससे कि हमको भी एक प्रोत्साहन मिले कि भाई हमारी मेहनत जो है वो आप तक पहुंच रही है, आपको पसंद आ रही है और हम ऐसे ही नए नए वीडियो बनाते रहेंगे। तो दोस्तों बात हो रही थी कि Renault Kwid जो कि twenty four point zero four K M P L की mileage क्लेम कर रही है अपने ऑटोमेटिक गियर बॉक्स के साथ, और वहीं पर अब लगे हाथ जो वन लीटर मैनुअल वेरिएंट है उसका भी मैं mileage फिगर आपको बता दूं तो केवल वन kilometre लेस mileage आपको मैनुअल वाले में मिलेगा, जो कि है twenty three point zero one kilometre per litre. तो ये थोड़ा सा स्लाइट डिफरेंस इसमें आता है, लेकिन फिर भी ज़्यादा नहीं है। इसके बाद आती है दोस्तों और एक हॉट हैच, जो कि जब से वो गाड़ी आई है 2005 में, तब से सारे इंडियंस के दिल में घर कर बैठी है, और वो है सुजुकी की स्विफ्ट। तो स्विफ्ट का जो mileage है वो 22 तक का क्लेम किया गया है। इसके अंदर 1.2 लीटर नेचुरली एस्पिरेटेड इंजन आता है, जो कि सुजुकी का ट्राइड एंड टेस्टेड इंजन है। और जिस साइज़ की ये गाड़ी है उसके हिसाब से 22 की mileage इसको काफ़ी बढ़िया है। हम कह सकते हैं कि मे बी बी प्लस सेगमेंट की या प्रीमियम हैच वाले सेगमेंट में ये गाड़ी आती है, या उससे थोड़ा सा ही नीचे है, क्योंकि Baleno actually B plus segment की प्रीमियम हैचबैक है उनकी, लेकिन उसके बराबर नीचे जो है वो स्विफ्ट आपकी आ जाती है। तो उसका साइज़ और बाकी चीज़ें देखते हुए 22 का mileage एक्सेप्टेबल है। बता दूं कि स्विफ्ट के अंदर भी आपको ऑटो का ऑप्शन मिल जाएगा और मैनुअल का भी ऑप्शन मिल जाएगा। इसके बाद आती है और एक मारुति सुजुकी ही गाड़ी। तो मारुति सुजुकी आपको पता है कि इनकी गाड़ियां जो है वो वज़न में काफ़ी हल्की होती हैं, जिसकी वजह से इनकी फ्यूल इकोनॉमी बढ़ने में काफ़ी फ़ायदा मिलता है। साथ ही साथ इनका जो इंजन है वो इतने सालों से वो इस्तेमाल करते आ रहे हैं, तो इसके अंदर एक अलग ही टाइप की रिफाइनमेंट आ गई है, जिसकी वजह से मोस्ट ऑफ गाड़ियों में आप देख सकते हैं कि जिनमें 1.2 लीटर एस्पिरेट नेचुरली एस्पिरेटेड इंजन है वो सब सेम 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 ही पावर फिगर्स देते हैं, और उसकी वजह से उनका जो mileage फिगर है वो ज़्यादा डिफर नहीं करता है। हालांकि गाड़ी का साइज़ और वेट के हिसाब से ये थोड़ा बहुत कम ज़्यादा ज़रूर होता है, लेकिन बहुत इसमें तब्दीली नहीं आती है। और same goes with Wagon R. Wagon R के अंदर थोड़ी सी गिरावट है। Wagon R के अंदर वहाँ पर 21.79 kilometre पर लीटर का mileage जो है वो ऑफर किया जा रहा है।
लेकिन इसके अंदर जो है वो आपको दो ऑप्शन, इंजन ऑप्शन देखने को मिलते हैं। एक होता है आपका वन लीटर थ्री सिलेंडर इंजन और दूसरा है 1.2 लीटर नेचुरली एस्पिरेटेड, जो कि मैंने अभी उसके बारे में बात की। तो जो आपको वन लीटर थ्री सिलेंडर इंजन जो है वो आपको 68 PS की पावर और 90 Nm का टॉर्क दे देगा, और जो 1.2 लीटर का इंजन है वो 83 PS पावर और 113 न्यूटन मीटर का टॉर्क दे देगा। लेकिन अगेन इसके अंदर भी जो वन लीटर वाला इंजन है उसके साथ सीएनजी का ऑप्शन आता है। तो सीएनजी वाला वेरिएंट अगर आप वहां पर लेते हैं तो आपकी फ्यूल इकोनॉमी जो है वो इससे कई ज़्यादा बढ़ सकती है, वो तीस इकतीस तक भी पहुंच सकती है। क्योंकि जब भी आपको ऐसा लगे कि भाई petrol ज़्यादा खा रही है या हमें अभी उतने पावर की ज़रूरत नहीं है, स्ट्रेट रोड है, you can switch to CNG. जहाँ पर पावर की ज़रूरत है you can switch to petrol. तो ये उसमें एक बहुत बढ़िया सुविधा होने के कारण अगर सीएनजी वाला वेरिएंट आता है तो उसकी फ्यूल इकोनॉमी और ज़्यादा बढ़ जाती है। इसके बाद आती है सुजुकी की वो गाड़ी जो शायद उतनी ज़्यादा जो है वो सक्सेस नहीं हो पाई। हम इस गाड़ी को ज़्यादातर तौर पर रोड्स के ऊपर नहीं देखते हैं, लेकिन ये गाड़ी mileage के मामले में काफ़ी अच्छी है। वो गाड़ी है एस्प्रेसो। तो एस्प्रेसो जो है वो आपको 21.53 kilometre पर लीटर की mileage जो है वो यहाँ पर दे देगी। एस्प्रेसो के साथ भी वही वन लीटर थ्री सिलेंडर वाला इंजन आता है जो कि 68 PS की पावर और 90 Nm का टॉर्क आपको देगा। लेकिन अगेन इसके साथ भी सीएनजी ऑफर किया जाता है तो इसकी भी फ्यूल इकोनॉमी ज़्यादा बढ़ सकती है। इसके बाद और एक सुजुकी की गाड़ी वो है Celerio, जिसका mileage वहाँ पर क्लेम किया गया है 21 का। तो इसके अंदर भी जो है वो सेम वन लीटर का इंजन आता है with 69 PS of power, 91 Nm of torque. तो यहाँ पर थोड़ी सी स्लाइट इसके अंदर चेंज है जो कि Celerio एक्स मॉडल करके वो आती है, तो थोड़ी सी ही पावर इसके अंदर ज़्यादा है, तो mileage के अंदर ज़्यादा इसमें फ़र्क नहीं आता है। और जो नॉर्मल Celerio है वो भी आपको सीएनजी के साथ मिल ही जाती है। और फाइनली हमारे पास एक गाड़ी आ चुकी है जो कि मारुति सुजुकी की नहीं है, फिर भी अच्छा mileage देती है, और वो है Hyundai की ग्रैंड i10। Hyundai की ग्रैंड i10 की जो ए आर ए आई रेटिंग है वो 20.7 K M P L पर लीटर की वहाँ पर आकी गई है। इसके अंदर आपको 1.2 लीटर का पावरफुल इंजन मिल जाता है और साथ ही साथ ऑटोमेटिक का भी ऑप्शन मिल जाता है। और एक नज़रिए से अगर देखा जाए तो बाकी गाड़ियों के मुकाबले ये काफ़ी ज़्यादा फीचर रिच भी लगती है ये गाड़ी। तो ये गाड़ी अगर आप चूज़ करते हैं तो हो सकता है कि पैसा थोड़ा सा ज़्यादा देना पड़े, लेकिन इस गाड़ी के पास लुक्स भी हैं, ज़्यादा फीचर्स भी हैं, mileage भी है, राइड क्वालिटी भी इन गाड़ियों की अच्छी होती है, स्टीयरिंग लाइट है, यहाँ पर गियर बॉक्स भी लाइट है, क्लच भी लाइट है। तो ओवरऑल ये गाड़ी जो है वो ज़्यादा आपके लिए एक प्रीमियम पैकेज ज़रूर बन सकती है। हालांकि प्रीमियम पैकेज के लिए प्रीमियम पैसा भी भरना पड़ता है, ये बात अलग है, लेकिन अगर आप क्वालिटी के तरफ ज़्यादा ध्यान देने वाले हैं तो इस गाड़ी के लिए आप ज़रूर जो है वो सोच सकते हैं। इसके बाद नंबर आता है आपके Renault Kwid का, उसके बाद नंबर आता है आपके Datsun Redi Go का, और उसके बाद ये तमाम सारी जो आपकी सुजुकी की गाड़ियां हैं वो भी आप उसके बारे में विचार ज़रूर कर सकते हैं। तो बस दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। आज हमने देखा कि कौन सी ऐसी petrol कार्स हैं India के अंदर जो कि फ्यूल mileage के मामले में काफ़ी बेहतरीन है। तो दोस्तों अगर आपको लगता है कि इन गाड़ियों के अलावा भी कुछ और गाड़ियां हैं जो कि बहुत बढ़िया फ्यूल इकोनॉमी देते हैं तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख सकते हैं। कमेंट बॉक्स आपके लिए हमेशा खुला है।